हेलो फ्रेंड्स, मैं Satish Tiwary, ethical hacking tuition centre Jaipur से, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं jio airfiber installation के ऊपर। तो जो jio airfiber 5G है उसका इंस्टॉलेशन कैसे होगा उसके लिए हम लोग रिगार्डिंग डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे उसका इंस्टॉलेशन होगा। मैं आपको दिखाने वाला हूं कि ये इंस्टॉलेशन किस तरह से होगा। तो सबसे पहले आपको जो डिवाइस दिख रहा है ये जैसा लैपटॉप का चार्जर होता है ना, उस तरह का चार्जर है। लेकिन एक्चुअली क्या है, इसमें इसमें दो कनेक्टर हैं। आपको दिख रहा होगा एक साइड से सिंगल कनेक्टर आया है पावर सप्लाई, और एक साइड से दो कनेक्टर है। इसमें आकर जो एक केबल दूसरा केबल लग रहा है ना, वो आपके आउटर यूनिट से। तो ये समझ लो कि jio airfiber में दो यूनिट होता है, एक आउटर यूनिट जो बाहर लगा होगा घर के कहीं, और एक होगा इनसाइड यूनिट, ठीक है, जो घर के अंदर लगा होगा। तो बाहर वाला भी इससे कनेक्ट होगा और ये अंदर वाला से कनेक्ट होता है। और यहाँ पे ग्रीन सिग्नल आपको दिख जाए तो समझ जाना कि आपका केबल सही से काम कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट ये देखो, ये है आउटर यूनिट जो आपके घर के बाहर आप ग्रिल में या बालकनी में कहीं भी लगा सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरह से कसा जाता है और आपको जियो का इंजीनियर आएगा आपके घर के बाहर, जहां भी सिग्नल मिलता होगा टेस्ट करने के बाद उसको वो फिक्स कर देगा। वो इस तरह से फिक्स करेगा ताकि वो कोई भी आंधी तूफान आए, कोई मूवमेंट ना हो, ताकि आपको बेस्ट इंटरनेट स्पीड मिल सके। ये है आपके घर के अंदर का यूनिट, जिसको इनर यूनिट कहते हैं हम लोग, इनसाइड यूनिट। यानी ये जो डिवाइस है jio fiber, जियो का जो एयर फाइबर है 5G, ये आपके घर में लगा होगा। और ये जो चार्जर दिख रहा है, इसी चार्जर से वो बाहर वाली यूनिट की एक केबल आएगी जो उससे लगी होगी, इसमें आकर लग जाएगी। ये देखो, ये घर के बाहर इस तरह से कुछ आपको दिखेगा। ये सेट कर दिया गया। सेट होने के बाद ये इस, इस तरह से कुछ दिखेगा। यानी इसका जो फेस दिख रहा होगा आपको डिवाइस का, ये उस डायरेक्शन में होगा जिस डायरेक्शन में jio fiber का आपका जो 5G का टावर होगा उस साइड में, ठीक है। तो ये आपको jio fiber का इंजीनियर लगा के जाएगा, ठीक है। ये आपको दिख रहा होगा ये पूरा किस तरह से कर दिया गया है, बिल्कुल नहीं हिलेगा। बंदर वगैरह या कबूतर या कोई भी चिड़िया इसको कुछ इस तरह से नुकसान नहीं पहुंचा सकते। आंधी तूफान में भी ये हिलेगा नहीं, बिल्कुल नहीं हिलेगा। लेकिन इसी के साथ ये प्रॉब्लम आ जाती है कि इसके इंस्टॉलेशन के लिए आपको डिपेंड करना होना पड़ता है जियो के इंजीनियर पे। यानी आप इस तरह से इतना पोर्टेबल नहीं कर सकते। इसमें केबल्स तो नहीं है, वायर्स तो नहीं है, बट इतना पोर्टेबल भी नहीं है, इतना इजी भी नहीं है कि आप इसको यहाँ से उठाकर अपने घर ले आ सकते हो या घर से अपने हॉस्टल में ले आ सकते हो या कहीं और लगा सकते हो। यानी इसको मूव करना एक जगह से दूसरी जगह इतना आसान नहीं है। अभी तो ये भी क्लियर नहीं है कि अगर आप अपने, जैसे जयपुर में आप हो और जयपुर से इसको उठाकर आप ले जाते हो कहीं पटना में आप शिफ्ट होते हो, वहाँ पर ले जाते हो, या बेंगलोर चले जाते हो, बेंगलोर में आप लेते हो इसको, तो वहाँ पर इसके इंजीनियर आपको सपोर्ट करेंगे कि नहीं करेंगे। ये देखो, ये बाहर यूनिट जो है उस तरह से लगा हुआ है, किस तरह से केबल कनेक्शन हुआ है आप देख सकते हो। ये केबल कनेक्टेड है, नीचे से वो वायर गया हुआ है। ये देखो किस तरह से बाइंडिंग किया गया इसका।
और बाइंडिंग करने के बाद एक देखो केबल आया घर में, ठीक है। ये जो वायर जाएगी ऊपर से होते हुए आपके घर में चली जाएगी और घर में जाकर इसमें जाकर कनेक्ट हो जाएगी इसमें। और आपको वहाँ पर बटन दिख रहा होगा और ये 12 वोल्ट पे काम करता है, बहुत ही कम पावर सप्लाई लेता है। और इसी से, इसी पावर केबल से दोनों ही डिवाइस चलते हैं, यानी आपको जो जियो का जो राउटर है ये भी चलता है और जो आउटर यूनिट है दोनों एक ही डिवाइस से चलते हैं। इसके प्लान्स देख लेते हैं। इसके प्लान में आप देख सकते हो air fiber का जो प्लान है वो तीस एम बी पी एस का प्लान में आपको पाँच सौ निन्यानवे रुपये का मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको बहुत सारे ओ टी टी ऐप मिल जाएंगे। लेकिन हंड्रेड एम बी पी एस का प्लान लेना चाहते हो तो आपको आठ सौ निन्यानवे से लेकर ग्यारह सौ निन्यानवे तक देना पड़ सकता है, ठीक है। जिसमें आपको अमेजन, नेटफ्लिक्स ये सब भी मिल जाएंगे। यानी जो महंगे वाले प्लान लेते हो तो आपको अदर ओ टी टी प्लेटफॉर्म तो मिलेंगे ही, साथ में नेटफ्लिक्स का भी मिल जाएगा, अमेजन प्राइम का भी मिल जाएगा, जियो सिनेमा प्रीमियम मिल जाएगा। तो ये सारी फैसिलिटी आपको साथ में मिल जाएगी। एयरटेल फाइ जियो का air fiber जो अपना मैक्स प्लान भी ला रहा है, मैक्स प्लान सारी जगह के लिए नहीं होगा, मेन मेन सिटीज़ के लिए जहाँ पे इनका एकदम प्रॉपर एक चैनल लगा हुआ है, प्रॉपर केबल बिछला हुआ है, ठीक है। एयरटेल का फाइव जी, जियो का जो फाइव जी नेटवर्क है पूरा अच्छी तरह से बिछा हुआ, उसके लिए जगह है ये तीन सौ एम बी पी एस, पाँच सौ एम बी पी एस और वन जी बी पी एस तक का प्लान। इनके डिवाइस में स्पीड तो काफ़ी अच्छा है एयरटेल से, बट यही इशू आता है फ्लेक्सिबिलिटी की, इनमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। फिलहाल इन्होंने इन शहरों के लिए सिर्फ लॉन्च किया है, यानी jio airfiber अभी आप लेते हो तो अभी अहमदाबाद, मुंबई, बेंगलुरु, चेन्नई, हैदराबाद, पुणे, कोलकाता और दिल्ली, यही सिटी है जहां पर आपका jio airfiber काम करेगा। बाकी जगहों के लिए अभी ये लॉन्च नहीं कर रहे, धीरे धीरे ये और भी सिटीज़ के लिए लॉन्च कर देंगे। यानी अब कंपटीशन चल चला है तो ये जल्दी से जल्दी मार्केट में रिलीज़ हो जाएगा। तो आप जितना जल्दी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जल्दी से जल्दी रिलीज होने वाला है ऑल ओवर द इंडिया, ठीक है। इसमें आप खासियत क्या थी आपको पता चल गया, लेकिन खामी इसकी एक ही है और वो ये डिवाइस है। ये डिवाइस एक जगह फिक्स हो जाता है, इसी के वजह से jio airfiber पोर्टेबल नहीं रहा, क्योंकि इसको खोलना आपके बस की नहीं बात रहेगी। आपको खोलने के लिए इंजीनियर बनाना पड़ेगा, ठीक है, एक अच्छा परफेक्ट इंजीनियर, फिर वापस उसी एंगल में बिल्कुल उसी एंगल के साथ बिल्कुल सिग्नल मैच करे, उसके लिए आपको जियो का इंजीनियर की ज़रूरत पड़ेगी, जिसकी वजह से ये थोड़ा लेंदी प्रोसेस हो जाता है। और एयरटेल फाइबर के, airtel air fiber जो है उसके मुकाबले ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। इस मामले में airtel airfiber काफ़ी इजी टू इंस्टॉल है। मैं airtel airfiber का इंस्टॉलेशन बताऊंगा, उसमें इंस्टॉलेशन में कुछ करना नहीं है, प्लग इन प्ले डिवाइस है, इसलिए मैंने उसका वीडियो लेकर नहीं आया अभी, लेकिन अगर आप चाहते हो तो मैं उसका भी वीडियो लेकर आऊँगा। ये हमारा एयरटेल जियो का airtel air fiber, ठीक है, जियो का air fiber है, डिवाइस है, आउटर यूनिट दिखाई डिवाइस दिख रहा होगा आपको, ये घर के बाहर लगा हुआ है, कैसा दिखता है आप देख सकते हो। बिल्कुल इस तरह से इसको मतलब कस दिया जाता है ना कि ये हिलेगा नहीं, ताकि एक डायरेक्शन में फिक्स कर दिया जाता है ताकि सिग्नल परमानेंट सिग्नल वहाँ से पकड़ता रहे और आपके इनर यूनिट को इसको ये सिग्नल देता रहेगा। ये जो आपका राउटर है ये घर के अंदर में लगा होगा, ठीक है। और यहाँ से आपको सारे डिवाइसेस कनेक्ट होंगे। यहाँ से चाहो तो आप लैन केबल भी कनेक्ट कर सकते हो, ये आपकी चॉइस है, आप इसको कैसे कनेक्ट करना चाहते हो आपकी मर्जी। लेकिन इसके लिए बाहर की यूनिट ज़रूरी है। बाहर की यूनिट सिग्नल को कैच करेगी और इसके पास भेजेगी, बाकी ये सारे आपके घर के अंदर जितने भी डिवाइस है उसको ये सिग्नल देगा, ठीक है। तो ये जो केबल है इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये दोनों आउटर यूनिट और इनर यूनिट दोनों डिवाइसेस को आपके जो jio airfiber का राउटर है और जो आउटर यूनिट है दोनों को यही पावर सप्लाई करता है अकेले। 12 वोल्ट का ये पावर सप्लाई है। तो इंस्टॉलेशन में बस इतना ही है। ये डिवाइस, ये डिवाइस और ये डिवाइस, ये तीन डिवाइस ही हैं। एक ये डिवाइस रहेगा आपका जो घर के अंदर रहेगा, ये डिवाइस जो घर के बाहर रहेगा, और ये जो मीडिएटर है जो दोनों को पावर सप्लाई करेगा। तो तीन ही डिवाइस हैं jio airfiber के अंदर, और इन तीनों के कनेक्शन से आपका jio airfiber का जो कनेक्शन है वो आपका हो जाएगा, इंस्टॉलेशन आपका हो जाएगा। लेकिन इंस्टॉलेशन के लिए प्रॉपर सिग्नल कहाँ आ रहा है उसके लिए जियो के इंजीनियर आएगा और आपके वो जो आउटर बॉक्स है ना उसको वो सेटअप करेगा। इनर बॉक्स आप भी लगा सकते हो, कहीं भी लगा सकते हो घर में, तो इनर बॉक्स का कोई इशू नहीं है। मसला इसी आउटर बॉक्स का है। आउटर बॉक्स किस एंगल पर, जो एंगल सेट किया है वो जियो के इंजीनियर को पता है कि किस एंगल पर सबसे स्ट्रॉन्ग सिग्नल आ रहा है और उसी हिसाब से वो सेट कर कर जाएगा। थोड़ी डिपेंडेंसी हमारी बढ़ जाती है। अगर कोई प्रॉब्लम आता है इसमें तो हमें जियो के इंजीनियर के पास ही जाना पड़ेगा। हम खुद से सोल्व करना, खुद से हमें रिजॉल्व करना हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट हो या आपको साउंड, मेरे साउंड से रिलेटेड या माइक से रिलेटेड या वीडियो से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू बताओ। अगर कोई प्रॉब्लम ना हो तो वीडियो को लाइक कर दो, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, ताकि उनको पता चले। परचेज करने से पहले वो जज कर लें कि हमें एयरटेल का लेना है air fiber या जियो का air fiber. ठीक है guys, so thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।